से मैं यहाँ पे आज यहाँ पे आई हूँ तो बहुत मुश्किल है। आज तो आप कर रहे हो पर लेकिन जो गरीब बच्चे आप उनके लिए भी कुछ सोचे। आज तो आपने सबको हमें यहाँ पे इकट्ठा किया, आपने हमें कंग्रेचुलेशन बोला है, पर लेकिन जिस वक्त हमें ज़्यादा जरूरत रहती है ना उस टाइम पे हमारी सहायता कोई भी नहीं करता है।
दोस्तों, हम इंसानों की फितरत होती है उगते हुए सूरज को सलामी देने की। हमारा समाज ऐसा है जहां आपकी पूछ आपके कामयाबी के बाद बढ़ती है। चाहे आप कितने भी प्रतिभाशाली क्यों ना हो, दुनिया आपको तभी पूछती है जब आप कुछ हासिल कर लेते हैं। लेकिन तब तक आपको आदत हो जाती है किसी से कुछ उम्मीद न रखने की। पर कहीं ना कहीं एक टीस सी रह जाती है जब आपकी कामयाबी के बाद कोई आपकी पीठ थपथपाने आता है तो आपके सारे पुराने जख्म ताज़ा हो जाते हैं जो आपने गुमनामी के दिन में सहे थे। कुछ ऐसा ही हुआ कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में रेसलिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाली divya kakran के साथ। जब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उन्हें ट्वीट करके बधाई दी तो न सिर्फ उन्होंने ट्वीट के रिप्लाई में बल्कि उनसे मिलने के बाद भी उनके द्वारा किए गए झूठे वादों की पोल खोल दी। तो चलिए देखते हैं अरविंद केजरीवाल ने क्या ट्वीट किया था और उसके रिप्लाई में divya kakran ने क्या बोला था। सबसे पहले अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया, शाबाश पहलवानों, हमारे पहलवानों ने कॉमनवेल्थ खेलों में धूम मचा दी है। कुश्ती में भारत को एक ही दिन में कुल छः मेडल मिले जिसमें तीन गोल्ड है। उसके बाद उन्होंने आ, सारे रेसलर्स का नाम लिया और उनको बधाई दी जिसमें divya kakran का भी नाम था। इसके रिप्लाई में divya kakran ने ट्वीटों की झड़ी लगा दी। मेडल की बधाई देने पर दिल्ली के माननीय मुख्यमंत्री जी को तहे दिल से धन्यवाद। मेरा आपसे एक निवेदन है कि मैं पिछले 20 साल से दिल्ली में रह रही हूँ और यहीं अपनी खेल कुश्ती का अभ्यास कर रही हूँ, परंतु अब तक मुझे राज्य सरकार से किसी तरह की कोई इनाम राशि नहीं दी गई है। आपसे निवेदन करती हूँ, जिस तरह से आप अन्य खिलाड़ियों को सम्मानित करते हैं जो दिल्ली के होकर किसी और स्टेट से खेलते हैं, उसी तरह मुझे भी सम्मानित किया जाए। फिर उनका एक और ट्वीट आता है, समय ने खुद को दोबारा दोहराया, ऐसा लगता है सब कुछ पहले जैसा ही है, ना कल मेरे लिए आ, कल मेरे लिए कुछ हुआ था और ना ही अब हुआ है। तो इसमें आप साफ देख सकते हैं किस तरह से वो निराश हो गई है, बिल्कुल हताश हो गई है सरकार के इस रवैये से। और बस इतना ट्वीट करना था कि हैशटैग दिल्ली का ठग ये वायरल हो, वायरल होने लग गया, सब लोग अरविंद केजरीवाल को टैग करने लगे। एक बार मैं एक बात मैं पहले आपको क्लियर कर दूं कि ये जो वीडियो है सिर्फ इन्फॉर्मेशन के पर्पज़ से बनाई गई है, इसका कोई पॉलिटिकल एजेंडा नहीं है, ना ही ये पॉलिटिकली फंडेड है। तो कमेंट बॉक्स में कृपया थोड़ी मर्यादा बनाकर रखेंगे। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। हम सबको पता है कि हमारे रेसलर, बॉक्सर, एथलीट कितनी मेहनत करते हैं without any proper infrastructure, without any proper support, ताकि देश के लिए मेडल आ सके। लेकिन इसके बावजूद भी उन्हें वो सम्मान नहीं मिलता है जिनके वो हकदार होते हैं। तो कहीं ना कहीं दर्द छलक कर बाहर आ ही जाता है। तो सुनिए divya kakran आगे क्या कहती हैं।
हमारे पास जुगाड़ नहीं होता था। और दूसरा 19 साल की उम्र में मैंने कुश्ती में ब्रॉन्ज मेडल दिया, एशियन गेम्स में भी और कॉमनवेल्थ गेम्स में भी, और लगातार दिल्ली को 12 गोल्ड मेडल दिए है लगातार, सीनियर में भी।
आज तो आपने सबको हमें यहाँ पे इकट्ठा किया, आपने हमें कंग्रेचुलेशन बोला है, पर लेकिन जिस वक्त हमें ज़्यादा ज़रूरत रहती है ना, उस टाइम पे हमारी सहायता कोई भी नहीं करता है। क्योंकि आज तो मैं यहाँ पे बैठ गई, आज आप कम कर दीजिए हमारे लिए, पर लेकिन जिस टाइम पे ज़्यादा ज़रूरत रहती है ना, अगर उस टाइम पे हमें मिले ना तो हम अपना हंड्रेड परसेंट हम गोल्ड भी दे सकते थे अगर हमारे साथ सपोर्ट रहती तो। तो आप ठीक है, आपने बुलाया था, आपने कहा हेल्प करेंगे। मैंने आपसे कहा था कि एशियन गेम्स के लिए मेरे को तैयारी के लिए कुछ चाहिए, पर लेकिन सर उसके लिए नहीं हो पाया। आपने कहा कि हाँ आप बताइए, मैंने लिख के दिया, पर लेकिन फिर उसके बाद में मेरा फ़ोन भी नहीं उठाया गया। दूसरा सर, हम बेशक गरीब है, पर लेकिन हमारे मन में करने की इतनी ज्वाला है कि आप नहीं सोच सकते कि हम पानी में भी पहलवानी कर रही हूँ मैं आज। तो अगर आप थोड़ी सपोर्ट करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। और।
divya kakran कितनी प्रतिभाशाली है ये इनके ट्विटर बायो से थोड़ी बहुत झलकी मिल जाती है। यहाँ पे इन्होंने लिखा है ये अर्जुन अवार्डी हैं, रानी लक्ष्मी बाई अवार्डी है, कॉमनवेल्थ गेम्स में, एशियन गेम्स में, कॉमनवेल्थ चैंपियनशिप में, इन सब में ये मेडल ला चुकी हैं। वीडियो में दिव्या साफ कहती हुई दिखाई दे रही हैं कि सिर्फ उन्हें ही वो क्यों सब मिलना चाहिए, क्योंकि सिर्फ उन्होंने ये मेडल ये लेकर आए हैं इसलिए ऐसा नहीं होना चाहिए। उन लोगों को खासकर सुविधा मिलनी चाहिए जो अभी तैयारी में लगे हैं, ताकि उन लोगों को वो कष्ट ना झेलना पड़े जो दिव्या ने झेला है। और अगर बात करें इस साल कॉमनवेल्थ की, तो भारत बहुत अच्छा प्रदर्शन कर रहा है। वीडियो में divya kakran कहती भी हैं कि उन स्टेट्स में ज़्यादा मेडल आए हैं जहां सुविधाओं का विकास हुआ है। हरियाणा का वो एग्जाम्पल देती है। तो देश का कोई भी राज्य हो, वहाँ किसी की भी सरकार हो, किसी भी पार्टी की सरकार हो, स्पोर्ट्स पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है, ताकि जब वो मेडल लेकर के बधाई देने आए तो एक सेंस ऑफ प्राइड और एक सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन उनमें डेवलप हो, सरकार में डेवलप हो कि इस मेडल में जो मेडल ये हमारे रेसलर, ये एथलीट, ये बॉक्सर्स लेकर आए हैं, इनमें सरकार का भी कुछ योगदान था। आपकी राय क्या है? कमेंट बॉक्स खुला है, आप बिल्कुल अपनी राय वहाँ पे रख सकते हैं। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।